झूला धीरे से झुलाओ बनवारी, झूला धीरे से झुलाओ बनवारी, अरे सावरियाना।
हरे कृष्ण। आप सभी को झूलन यात्रा उत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। हर वर्ष श्रावण मास या सावन के महीने में विश्व भर के हजारों मंदिरों में भक्तगण श्री श्री राधा कृष्ण की झूलन सेवा करते हैं। पाँच हजार वर्ष पूर्व भगवान श्री कृष्ण ने वृंदावन में अपनी बाल तथा किशोर लीलाएं की थीं। इस पवित्र स्थान की भावना भगवान की भक्ति के चरम अवस्था में ओतप्रोत थी। ब्रजवासी भगवान श्री कृष्ण के अतिरिक्त किसी को भी नहीं जानते थे। उनका जीवन एकमात्र कृष्ण पर ही केंद्रित था। भगवान श्री कृष्ण ब्रज के अनेक वनों में अपने ग्वाल बाल मित्रों के संग गौएं चराने जाते थे। गोचारण के साथ साथ भूमि पर हर्षोल्लास के साथ उछल कूद करते तथा खेलते व खाते भी थे। सभी ग्वाल बाल हर प्रकार की ऋतुओं में बाल कृष्ण के साथ उनकी हर लीला में खुशी खुशी भाग लेते तथा अपने पूर्ण प्रेम एवं सामर्थ्य से उनकी सेवा करने का प्रयास करते थे। विशेष रूप से ग्वालिनें और गोपियां भगवान के दिव्य प्रेम में वे अनुरक्त थीं और इन सभी गोपियों में भक्त शिरोमणि श्रीमती राधा रानी प्रधान गोपी हैं। यह उत्सव वर्षा ऋतु के आरंभ से संबंधित है। इस मास को श्रावण या सावन मास कहा जाता है और यह जुलाई या अगस्त के महीने में आता है। इस समय चिलचिलाती गर्मी का मौसम खत्म हो गया होता है और वर्षा या बरसात के मौसम की शुरुआत हुई होती है। वातावरण में नमी रहती है और धीमी धीमी मंद हवाएं चलती हैं। श्रावण मास की रिमझिम बरसात वृंदावन के समस्त प्राकृतिक परिदृश्य को हरा भरा बना देती है। गर्मी के मौसम के कारण शुष्क पड़ी भूमि इस ऋतु में सघन हरियाली से भर जाती है। वृंदावन के अनेक वन बेली, चंपा, चमेली, जूही, माधवी इत्यादि फूलों से प्रफुल्लित हो जाते हैं। भौरे तेज गति से मंडराते हुए गुंजन करते हैं। कोयल अपनी मधुर कूक से वातावरण को और भी मनमोहक बना देती है। मयूर घने बादलों की गड़गड़ाहट के उत्तर में पंख फैलाकर विषादपूर्ण कुहक लगाते हैं।
श्रीमती राधा रानी की सखियां वन में एक सुदृढ़ कदम्ब वृक्ष की शाखा पर विभिन्न फूलों से सजाकर एक सुंदर झूला तैयार करती हैं। वे श्री श्री राधा कृष्ण की युगल जोड़ी को श्रावण के इस मनमोहक ऋतु में अपने द्वारा तैयार किए गए सुंदर झूले पर झुलाकर आनंदित करना चाहती हैं। झूलन यात्रा महोत्सव श्रावण मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी से आरंभ होकर श्रावण मास की पूर्णिमा तक मनाया जाता है। मंदिरों में विभिन्न अलंकारों से सुसज्जित लकड़ी या धातु से बने झूले फूलों से सजाए जाते हैं। फिर उन झूलों पर भगवान के उत्सव विग्रहों को विराजमान किया जाता है तथा पांच दिनों तक भक्तों द्वारा फूलों से सजी हुई रस्सी से झूला झुलाने की सेवा की जाती है। यह उत्सव साधारणतः शाम को आरंभ होता है, जब भगवान के श्री विग्रहों को उनकी वेदी से झूले पर आमंत्रित करके उनकी विशेष आरती की जाती है। तत्पश्चात वैष्णव भजनों के मध्य एक एक करके भक्तगण श्री श्री राधा कृष्ण की झूलन सेवा करते हैं। यह बहुत ही मार्मिक क्षण होते हैं जो भक्तों के हृदय में अवर्णनीय आनंद एवं भक्ति भावना को आप्लावित कर देते हैं। झूलन यात्रा मात्र एक परंपरा या कोई विधि विधान नहीं है। यह एक ऐसा महोत्सव है जिसमें कोई भी भाग ले सकता है और भक्तिमय सेवा के आनंद का आस्वादन कर सकता है। इस लीला से हमें यह पता चलता है कि भगवान परम भोक्ता और रसराज हैं। यह लीला भगवान की उन मधुर लीलाओं में से एक है जिसमें भगवान अपने भक्तों को सेवा करने का सुअवसर देकर उनको तारते हैं और अपने कृपामय होने का प्रमाण भी देते हैं। सभी पुण्यवान धर्मानुयायियों एवं भगवत प्रेमियों को वर्ष में एक बार मनाई जाने वाली झूलन यात्रा रूपी अनुकंपा का लाभ अवश्य उठाना चाहिए। iskcon के सभी मंदिरों में झूलन यात्रा का यह अद्भुत मनोरम पर्व अत्यंत हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। तो आप सब भी अपने अपने निकटवर्ती iskcon मंदिरों में जाएं व भगवान की युगल जोड़ी के दिव्य व अलौकिक दर्शनों का लाभ उठाकर इस मानव जीवन को कृतार्थ करें। धन्यवाद। हरे कृष्णा।